हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform, जहां पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 7। Topic हमारा है Eighteenth-Century Political Formation, question number 1 to 8। चलिए बच्चों, हमारा आज का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है match the following. Match the following है, चलिए देखते हैं किससे किसे मैच कराना है। सबसे पहले है सूबेदार। सूबेदार को किससे मैच कराएंगे? सूबेदार जो होते थे वो प्रोविंस के गवर्नर को सूबेदार कहा जाता था, तो इसलिए हम मैच कराएंगे इसे प्रोविंशनल गवर्नर। नेक्स्ट है हमारा फौजदार। फौजदार कौन होते थे? मुगल मिलिट्री कमांडर जो होते थे उन्हें कहा जाता था फौजदार। तो फौजदार को हम मैच कराएंगे अ मुगल मिलिट्री कमांडर। नेक्स्ट है इजारादार। इजारादार किस किससे मैच कराएंगे? अ रेवेन्यू फार्मर को से हम मैच कराएंगे इजारदार को। क्यों मैच कराएंगे? इजारदार जो होते थे, अ, 1772 में वॉरेन हेस्टिंग्स ने एक, अ, इजारदार नियुक्त किए जो कि जाकर किसानों से, अ, टैक्स वसूल किया करते थे, रेवेन्यू कलेक्ट किया करते थे किसानों से। और, अ, लेकिन इससे ये जो पोस्ट होती थी स्टार्टिंग में क्या थी, ये पोस्ट जो होती थी वो 5 ईयर के लिए हुआ करती थी, लेकिन इससे उन्हें कोई फ़ायदा नहीं दिखा, कंपनी को कोई फ़ायदा इससे नहीं दिखा, तो इसलिए इस पोस्ट को 1777 में इसे 1 ईयर के लिए कर दिया गया। लेकिन फिर भी उन्हें कोई फ़ायदा इससे नहीं मिला, क्योंकि ये जो, अ, इजारदार होते थे ये क्या करते थे कि लोगों को जो, अ, किसानों से इन्हें रेवेन्यू कलेक्ट करना होता था, किसानों को बहुत ज़्यादा परेशान किया करते थे। उसके अलावा जो लैंड होती थी उसके सुधार में कोई ध्यान नहीं दिया करते थे, क्योंकि ये जो पोस्ट थी ये परमानेंट नहीं थी, ये चेंज होती रहती थी। इस वजह से वो कह, कह सकते हैं कि इस वजह से ही वो जो, अ, लैंड होती थी उस पर ध्यान नहीं दिया करते थे और किसानों को बहुत परेशान किया करते थे। और जो रेवेन्यू कलेक्ट होता था पूरा पूरा रेवेन्यू वो कंपनी को देते भी नहीं थे, इसलिए, अ, इस, इसे बाद में चेंज कर दिया गया। मिसल, मिसल कौन थे? मिसल को किससे मैच कराएंगे? मिसल a band of Sikh warriors. Sikh warriors से इसे मैच कराएंगे, क्योंकि जो सिखों के, सिख सरदारों के, जो सिख सरदार थे उनके अलग-अलग समूह बन गए जिसे कि मिसल कहा गया। चौथ को हम मैच कराएंगे tax levied by the Marathas. Marathas जो थे मुगल, अ, रूलर पर टैक्स जो थे, अ, वो टैक्स लगाया करते थे, जिसे कि, अ, चौथ कहा जाता था, जो कि 1/4 होता था। नेक्स्ट है कुनबीज। अ, कुनबीज जो है, कुनबीज, कुनबीज को किससे, किससे हमें मैच कराएंगे? कुनबीज को मैच कराएंगे हम Marathas peasant warrior, Marathas peasant warrior जो थे उन्हें कुनबी कहा, कुनबीज कहा जाता था। नेक्स्ट है उमरा। उमरा से को किससे मैच कराएंगे? लास्ट हमारे पास बच रहा है अ नोबल, अ हाई नोबल। और उमरा जो होते थे, उमरा कौन होते थे? मुगल काल में उमरा उन्हें कहा गया था, अ, हाई जो उच्च वर्ग के लोग होते थे, उच्च नोबल अधिकारी होते थे, उन्हें कहा जाता था, जिन्हें कि 1000 या उससे ज़्यादा स-, मनसब दी गई होती थी, उन्हें उमरा कहा जाता था। चलिए बच्चों देखते हैं question number 2। Question number 2 हमारा है fill in the blanks. Fill in the blanks है, आइए समझते हैं। इसमें ए है Aurangzeb fought a protected war in. Aurangzeb ने एक प्रोटेक्टेड वॉर लड़ा था, कहाँ पर? डेक्कन में लड़ा था, जिसमें ने उसने अप-, जिसमें उसने अपने बहुत सारे सोल्जर रिसोर्सेज एंड इकॉनमी जो थी बहुत ज़्यादा खर्च कर दी थी। तो डेक्कन में लड़ा गया युद्ध था, वॉर था जो औरंगजेब के द्वारा लड़ा गया था, उसमें अपनी बहुत सारे सैन्य एवं वित्तीय संसाधन उसने खर्च कर दिए थे। नेक्स्ट हम देखते हैं B, Umara and Jagirdars constituted powerful section of the Mughal. Uh, Mughal में उमरा एंड जागीरदार जो थे पावरफुल सेक्शन थे, किसके? एडमिनिस्ट्रेशन के, मुगल एडमिनिस्ट्रेशन के पावरफुल सेक्शन थे कौन? उमरा एंड जागीरदार। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं C, Asaf Jah founded the Hyderabad state. Asaf Jah ने हैदराबाद स्टेट की स्थापना कब की थी? आसफ जाह ने हैद-, हैदराबाद की स्थापना की थी 1724 में। नेक्स्ट है डी हमारा, the founder of the Awadh state was. Awadh state का फाउंडर कौन था? तो अवध स्टेट जो था वो उसका जो फाउंडर था वो था बुरहान उल मुल्क सादत खां, जिसके पास हम देखते हैं आगे के क्वेश्चन में हम देखेंगे बुरहान उल मुल्क सादत खां जिसने कि अवध की स्थापना की थी 1722 में, उसके पास बहुत सारी पोस्ट थी, उसके बारे में हम आगे के क्वेश्चन में देखेंगे। चलिए बच्चों देखते हैं question number 3। Question number 3 हमारा है स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स में हमें आंसर करना है, जो ट्रू होगा उसे हम टी से शो करेंगे एंड फॉल्स को एफ से शो करेंगे। चलिए आइए देखते हैं। ए है हमारा नादिर शाह इन्वेडेड बंगाल। नादिर शाह जिसने बंगाल पर आक्रमण किया था, क्या ये ट्रू है या फिर फॉल्स है? नादिर शाह ने बंगाल पर आक्रमण किया था, ट्रू है या फॉल्स है? ये है फॉल्स, क्योंकि नादिर शाह जो ईरानी रूलर था उसने दिल्ली पर आक्रमण किया था और पूरे दिल्ली को उसने बहुत बुरी तरह से लूट लिया था। तो ये जो हमारा फर्स्ट है ये क्या है? ये है फॉल्स, जिसे हम शो करेंगे एफ से। नेक्स्ट हम आते हैं बी। बी हमारा है Sawai Raja Jaisingh was the ruler of Indore. Sawai Raja Jaisingh Indore के रूलर थे, ट्रू है फॉल्स है? ये है फॉल्स, क्योंकि सवाई राजा जयसिंह जो थे वो थे राजस्थान आमेर के रूलर, तो ये भी हो गया हमारा फॉल्स। नेक्स्ट है C, Guru Gobind Singh was the 10th Guru of Sikhs. Guru Gobind Singh क्या सिखों के वो 10th गुरु थे? ये सही है। क्यों? क्योंकि, अ, 9th गुरु जो थे इनके पिता गुरु तेग बहादुर, उनके बाद 9th गुरु थे, अ, सिखों के गुरु तेग बहादुर, उनके बाद जो 10th गुरु थे वो थे गुरु गोविंद सिंह। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट है ये है ट्रू, जिसे शो करेंगे हम यहाँ पर टी से। नेक्स्ट हमारा है इसमें डी। डी है Poona became the capital of the Marathas in the eighteen century. Poona जो कि एटीन सेंचुरी में मराठास की कैपिटल बना। तो ये जो स्टेटमेंट है ये भी है ट्रू, क्योंकि मराठास ने एटीन सेंचुरी में पूना को अपनी कैपिटल बनाया। I hope कि आप समझ गए होंगे कौन सा ट्रू है, कौन सा फॉल्स है और क्यों है। चलिए बच्चों देखते हैं question number four. Question number four हमारा है what were the offices held by Saadat Khan. Saadat Khan के द्वारा कौन सी पोस्ट संभाली गई, कौन से ऑफिसेज संभाले गए? तो सादत खां जो कि फाउंडर रहा किसका, अवध का। अवध का फाउंडर सादत खां, जिसने कि 1722 में अवध की स्थापना की थी। उन्होंने, उनके पास जो पोस्ट थी वो थी सूबेदारी, फौजदारी एंड दीवानी। सूबेदारी, फौजदारी, दीवानी, ये तीन पोस्ट उन्होंने संभाली थी। और सूबेदारी, फौजदारी एंड दीवानी के बारे में हमने क्वेश्चन नंबर वन में डिस्कशन किया है। तो सूबेदारी, फौजदारी एंड दीवानी जो है वो सादत खां की पोस्ट थी, ये तीन पोस्ट उन्होंने संभाली थी। नेक्स्ट हम देखते हैं question number five. Question number five हमारा है Why did the Nawabs of Awadh and Bengal try to do away with the Jagirdari system? Bengal and Awadh के जो नवाब थे वो जागीरदारी सिस्टम को क्यों हटाने की कोशिश कर रहे थे? तो जागीरदारी सिस्टम मुगलों के द्वारा लाया हुआ था, मुगल्स के सिस्टम थे, जिसपे इन्फ्लुएंस किसका था, मुगल्स का था। कोई भी चीज़ होती है जो नहीं पसंद होती तो वो एकाएक नहीं हटाई जा सकती, उसको क्या करते हैं, धीरे धीरे कम करते हैं, फिर वो हटाई जाती है। तो मुगल इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए जागीरदारी सिस्टम हटाने की वो कोशिश कर रहे थे, जिसके लिए जो जागीरदार थे उनके नंबर इन्होंने सबसे पहले रिड्यूस किए। फिर जागीर का जो आ, कह सकते हैं साइज़ जो था उसे उन्होंने रिड्यूस किया और उसकी जगह पे जो जो वैकेंट पोस्ट थी वहाँ पर अपने लॉयल लोगों को उन्होंने अपॉइंट किया। और फ्रॉड को रोकने के लिए, चीटिंग को रोकने के लिए उन्होंने क्या किया कि जो जागीरदार अपॉइंटेड थे पहले से उनके अकाउंट्स को उन्होंने चेक किया। और जो सभी डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने क्या किया कि जो उनके द्वारा अपॉइंटेड जो ऑफिसर्स थे उनसे उन्होंने जो रेवेन्यू था उसे रीअसेस किया, उसका रेवेन्यू को का पुनर् पुनर्मूल्यांकन जो था दोबारा से उसे असेस करवाया, उसका मूल्यांकन जो था वो दोबारा से करवाया अपने द्वारा अपॉइंट लोगों के द्वारा। और जो पुराने जागीरदार थे उनके अकाउंट्स को उन्होंने चीटिंग वगैरह का पता करने के लिए, उसे रोकने के लिए उसके उन्होंने उनके अकाउंट को चेक कराया। तो अब हम समझते हैं कि जागीरदारी सिस्टम जो है उसे हटाने की कोशिश क्यों की गई, क्योंकि उस पर मुगल इन्फ्लुएंस जो था, मुगल प्रभाव जो था उसे कम करने के लिए जागीरदारी सिस्टम को हटाने की कोशिश की गई। और उसको उसके लिए किया क्या क्या किया है कि जागीरदार के जो नंबर नंबर ऑफ जागीरदार जो थे उसे उन्होंने रिड्यूस किया, साइज़ को रिड्यूस किया, अपने लोगों को अपॉइंट किया, जो जागीरदार थे उनकी उनके जो अकाउंट्स थे उनकी चेकिंग की और सभी डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने जो रेवेन्यू था उसे रीअसेस किया, उसका पुनर्मूल्यांकन करवाया अपने द्वारा अपॉइंटेड लोगों के द्वारा। ने आइए हम देखते हैं Nawabs of Awadh and Bengal try to do away with the Jagirdari system because they try to decrease Mughal influence in their region. अपने रीजन में वो अपने क्षेत्रों में वो क्या करना चाहते थे, मुगल इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए, by reducing the number of office holders jagirdars appointed by the Mughals. They also reduce the size of jagirs and appointed his own loyal servants to vacant position. The accounts of Jagirdars were checked to prevent cheating, and the re- revenue of all districts were reassessed by officer, officials appointed by the Nawab court. तो उन्होंने इस मुगल इन्फ्लुएंस को कम करने के लिए जागीरदारी सिस्टम जो था उसे हटाने के की कोशिश की। चलिए बच्चों देखते हैं question number six. Question number six हमारा, how were the Sikhs organized in the eighteen century. Sikh जो थे वो एटीन सेंचुरी में किस तरह से ऑर्गेनाइज हुए। एटीन सेंचुरी में हम देखते हैं सिख जो हैं वो एक पॉलिटिकल कम्युनिटी के रूप में ऑर्गेनाइज्ड होते हैं और जिसकी वजह से पंजाब का जो रीजनल स्टेट बिल्डिंग है, पंजाब के क्षेत्रीय विकास को इससे बढ़ावा मिलता है। महाराजा रंजीत सिंह जो कि, सॉरी, गुरु गोविंद सिंह जो कि इस समय मुगलों के साथ कई लड़ाइयाँ लड़ रहे थे और इसी समय कुछ योग्य लीडर, कुछ योग्य सिख लीडर्स ने कुछ बैंड्स बनाए, कुछ लोगों को इकट्ठा किया, लोगों को ऑर्गेनाइज किया, पहले जत्थाज में और फिर मिसल में। और ये जो जत्थाज और मिसल जो थे मिला के एक बड़ी आर्मी बनी जिसे कि कहा गया Dal Khalsa. The organization of the Sikhs into a political community during the 17th century helped in regional state building in the Punjab, जिससे कि पंजाब के रीजनल स्टेट बिल्डिंग को बढ़ावा मिला। Under, under a number of able leaders in the 18th century, under a number of able leaders in the 18th century, the Sikhs organized themselves into a number of bands called Jathas and later on Misl. Their combined force, uh, forces were known as the Grand Army Dal Khalsa. Guru Gobind Singh जो कि जिन्होंने लोगों को, दल खालसा के लोगों को इंस्पायर किया, उन्हें, उन्हें इंस्पायर किया कि राज करेगा खालसा, उन, इसलिए उन्होंने बोला राज करेगा खालसा कि उन्होंने बोला कि आगे हम ही रूल करेंगे, हम ही आगे राज करेंगे। Guru Gobind Singh had inspired the Khalsa with the belief, उन्होंने लोगों को विश्वास दिलाया that their destiny was to rule, राज करेगा Khalsa. The Sikh territories in the late eighteen century, late eighteen century में हम क्या देखते हैं कि जो सिख टेरिटरीज हैं वो एक्सटेंड होती हैं इंडस से, इंडस से वो जमुना तक एक्सटेंड होती हैं, लेकिन अलग-अलग लीडर्स के में वो डिवाइडेड रहती हैं। आइए देखते हैं। The Sikh territories in the late eighteen century extended from the Indus to Jamuna, but they but they, they were divided under different rulers. One of them, Maharaja Ranjit Singh, he reunited these groups and established his capital at Lahore. ये और महाराजा रणजीत वो अलग-अलग रूलर्स में डिवाइडेड थी, जो उनकी टेरिटरीज जो थी एक्सटेंड हुई, अलग-अलग रूलर्स में डिवाइडेड थी। और इसी समय में महाराजा रणजीत सिंह जिन्होंने लोगों को एक साथ किया और उन्होंने लाहौर में, लाहौर को अपनी कैपिटल 1799 में लाहौर को अपनी कैपिटल बनाया। तो इस तरह से सिख, हमने देखा सिख जो थे वो इस तरह से ऑर्गेनाइज्ड हुए कि पहले वो जत्थाज मिसल इसमें इकट्ठा हुए, इनकी बड़, बड़ी आर्मी बनी और मुगलों के खिलाफ इन्होंने मोर्चा लिया और फिर आगे आकर इन्होंने अपने, अपनी टेरिटरीज़ को इंडस से लेकर जमुना तक बढ़ाया और लास्ट में हम देखते हैं कि 1799 के लास्ट में हम देखते हैं कि लाहौर को उन्होंने अपनी कैपिटल बनाया। चलिए बच्चों देखते हैं question number seven. Question number seven हमारा है why did the Marathas want to expand beyond beyond the Deccan. Marathas जो थे वो बियॉन्ड डेक्कन क्यों एक्सपेंड होना चाह रहे थे, डेक्कन के पार क्यों विस्तार चाहते थे? तो इसे हम ऐसे समझेंगे कि एक सिंपल सी चीज़ है जिसका जितना ज़्यादा विस्तार उसकी उतनी ज़्यादा शक्ति या उसकी उतनी ज़्यादा पावर, क्योंकि बड़े एरिया में भी उसका विस्तार हो गया तो उसकी पावर भी बढ़ जाएगी। तो यही चीज़ हम मराठास के केस में देखते हैं। मराठा रूलर्स जो थे वो ज़्यादा से ज़्यादा एरिया में अपना राज चाहते थे या फिर कह सकते हैं ज़्यादा लार्ज एरिया में वो अपने रूल चाहते थे कि वहाँ पर उन ज़्यादा एरिया में उनका शासन चल सके। इसके अलावा हम देखते हैं कि लिमिट्स जो होती है, लोगों के आगे लिमिट्स लगी होती है, तो वो लिमिट्स भी बढ़ाने, जो उनके अधिकार क्षेत्र थे, जो उनके डोमिनियन एरिया था, उसकी लिमिट्स को इंक्रीज़ करने के लिए। इसके अलावा मराठास जो थे वो क्या करते थे, सरदेशमुखी और चौथ लोगों से वसूलते थे। किससे? जिन रूलर्स को वो हराते थे, जिन एरियाज पर वो कब्जा करते थे, वहाँ से वो चौथ और सरदेशमुखी वसूलते थे। तो ये भी उनका उद्देश्य था कि चौथ और सरदेशमुखी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वसूल कर सके। अब ये चौथ और सरदेशमुखी क्या था? जो भी उपज होती थी या जो भी रेवेन्यू होता था उसका वन फोर्थ पार्ट क्या होता था, चौथ होता था। और अगर हम बात करें रेवे इसकी सरदेशमुखी, तो सरदेशमुखी भी जो उपज होती थी या जो रेवेन्यू होता था उसका दसवां हिस्सा, टेंथ पार्ट जो उसका होता था वो होता था सरदेशमुखी। तो चौथ जैसा नाम से समझे तो वो वन फोर्थ पार्ट था, और अगर बात करें सरदेशमुखी की वो दसवां हिस्सा था। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा वो वसूल कर सके इसलिए भी वो डेक्कन पार अपना विस्तार चाहते थे। और अगर ऐसा होता, ज़्यादा ज़्यादा सरदेशमुखी मिल रही, ज़्यादा ज़्यादा उन्हें चौथ मिल रही है, तो उससे क्या होता, उनके जो रिसोर्सेज हैं वो भी बढ़ते, चाहे उनका अधिकार, उनके उनके हथियार की बात करें तो वो भी उनके वो रिसोर्स, वेपन रिसोर्सेज भी बढ़ेंगे, उनके फूड रिसोर्सेज भी बढ़ेंगे, तो इसलिए वो चाह बढ़ेंगे। तो इसलिए वो चाहते थे डेक्कन पर अपना विस्तार कि ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र में उनका रूल हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा सरदेशमुखी और चौथ वो वसूल सके और उससे उनका जो रिसोर्सेज हैं वो इंक्रीज हो सके। आइए देखते हैं। The Marathas want to expand beyond the Deccan because Maratha rulers wanted to establish their rule in a large area so that Maratha could increase the limit of limits of dominion. तो ज़्यादा क्षेत्र पे वो अपना विस्तार करना चाह रहे थे, सो that they अपनी लिमिट्स को बढ़ाना, so that they can get the rights to collect maximum chauth and Sardeshmukhi and thereby increase their stock of resources. तो ज़्यादा सरदेशमुखी और चौथ वो वसूलना चाहते थे जिससे उनके रिसोर्सेज भी ऑब्वियस है कि वो बढ़ते, तो इसलिए वो डेक्कन पार अपना विस्तार चाहते थे। चलिए बच्चों देखते हैं question number eight. Question number eight हमारा है what were the policies adopted by Asaf Jah to strengthen his position. अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथ देने के लिए आसफ जाह ने किन पॉलिसीज को अडॉप्ट किया।
Asaf Jah ने क्या किया अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए, आइए समझते हैं। Taking subsequent advantage of the turmoil in the Deccan and the competition amongst the court nobility, he gathered power in his hand and became the actual ruler of that region. उसने क्या किया कि जो उथल-पुथल मची थी डेक्कन में और डेक्कन के और वहाँ के जो दरबारी थे उनके बीच में जो कंपटीशन था उसका फ़ायदा उठाते हुए उसने क्या किया, अपनी शक्ति को बढ़ाया, अप-, पाव-, अपनी पावर को बढ़ाया और वहाँ का एक्चुअल रूलर बन गया खुद ही। उसने फ़ायदा उठाया, देखा कि लोगों के बीच में झगड़े हो रहे हैं, वहाँ पे उथल-पुथल मची है, तो उसने उसका फ़ायदा उठाते हुए अपनी पावर को बढ़ाते हुए वहाँ का रूलर बन गया, जिससे सारी जो सत्ता थी वो उसके हाथ में आ गई। Asaf Jah brought skilled soldier and administrator from northern India who welcomed the new opportunities in the south. He appointed mansabdars and, uh, and gathered jagirdars. Asaf Jah ने क्या किया कि नॉर्थ इंडिया से, अ, अ, नॉर्थ इंडिया से ट्रेंड जो स्किल जो, अ, एडमिनिस्ट्रेटर थे, सोल्जर्स थे, उन्हें ले आया और साउथ की तरफ, अ, अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की वजह से वो भी बहुत खुश हुए और वहाँ पर उसने मनसबदार एंड जागीर जो थे वो नियुक्त किए। तो जो, जो जिन्हें वो उसने नॉर्थ की तरफ से ले आया अपने कामों के लिए, तो वो वहाँ पर नॉर्थ में, वो साउथ में अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की, नॉर्थ की तरफ से लाया था साउथ की तरफ, तो वो जो सोल्जर्स थे, एडमिनिस्ट्रेटर थे, वो अपॉर्चुनिटीज़ मिलने से काफ़ी खुश थे, जिससे कि वो उसके एक तरह से कह सकते हैं स्वामी भक्त भी बन गए। He ruled quite independently without seeing any direction from Delhi or facing any interference. वो अपने कामों को करता था, अपने सारे फैसले वो बिन इंडिपेंडेंटली लेता था, दिल्ली की तरफ से उसके कामों में कोई इंटरफेरेंस नहीं होता था। तो हम देख सकते हैं कि उसने अपनी शक्तियों को बढ़ाने के लिए, अपनी पोजीशन की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए उसने किन पॉलिसीज़ को अडॉप्ट किया कि, अ, उसने क्या किया, पहले तो खुद रूलर बन गया और उसके बाद उसने नॉर्थ की तरफ से सोल्जर्स जो थे वो साउथ की तरफ लाए, जो कि उसके, उसके द्वारा लाए हुए थे। नई अपॉर्चुनिटीज़ की मिलने, वज-, मिल, नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की वजह से वो भी बहुत खुश थे, जिससे कि वो उसके एक तरह से स्वामी भक्त बन गए थे। और उसने क्या किया कि, अ, उसका जो काम था वो अपना काम वो इंडिपेंडेंटली करता था और उसके काम में कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकता था, कोई इंटरफेरेंस नहीं कर सकता था। इस तरीके से उसने अपनी इमेज, अपने कामों को, अपनी पोजीशन को इतना स्ट्रांग कर लिया था कि बिना किसी इंटरफेरेंस के वो खुद काम किया करता था।
तो बच्चों इस तरह हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं next chapter and next solutions के साथ एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।